अब ये जो आपका अध्याय क्रमांक तीन है, अब ये जो आपका अध्याय क्रमांक तीन है, ये बेसिकली क्या है? तो एक मिनट एक मिनट एक मिनट। तो ये जो आपका अध्याय क्रमांक तीन है, ये बेसिकली क्या है? इसका नाम है आपका परमाणु और अणु। बस आप ये समझ लीजिए कि आस, आपके आसपास जितने भी पदार्थ हैं, ठीक है, जैसे कि ये पेन हो गया, जैसे कि ये बॉटल हो गई, जैसे कि ये बोर्ड हो गया, जैसे कि सारी चीजें आप मैं हम सब हम सब किससे मिलकर बने हुए हैं? परमाणुओं से और अणुओं से। तो सीधी सी कहानी यह है कि परमाणु और अणु आपका जो है वो रसायन विज्ञान का एक ऐसा चैप्टर, एक अकेला चैप्टर बस नहीं है, राइट। उसके पीछे छुपी हुई है बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स जो निर्माण करते हैं केमिस्ट्री यानी कि रसायन विज्ञान में अलग-अलग चीजों के बारे में। बात समझ में आ गई? देखो कैसे, तो इस पूरे चैप्टर में बेसिकली हमको कौन सी कौन सी चीजें पढ़नी है, क्या-क्या हम इसमें Cover करने वाले हैं, और अगले दो से तीन घंटों में इस चैप्टर के हम पूरे कॉन्सेप्ट्स को बढ़िया से करेंगे Cover. शुरुआत होती है कहां से? रासायनिक संयोजन के नियम से। उसके भी पहले की कहानी यह है कि एक हमारे पास साइंटिस्ट थे जॉन डाल्टन, जिसको हम मॉडर्न साइंस का पार्ट मान सकते हैं, बिकॉज जो एंशिएंट साइंस है यानी कि काफी पुरानी जो पुरातन साइंस है, उसमें हमारे देश के एक बहुत बड़े आपके केमिस्ट हुआ करते थे, रसायन शास्त्री हुआ करते थे, और उनका नाम था क्या? तो भाई उनका नाम था कणाद, महर्षि कणाद। तो पहले महर्षि कणाद ने जो चीज बताई उसी के बारे में बाद में सर जॉन डाल्टन ने बात की, राइट, और इन्होंने दिया परमाणु का सिद्धांत। और यहां से जो है इस चैप्टर की नींव रखी गई और बताया गया कि भाई आपका जो परमाणु होता है और वो अविभाज्य है। हालांकि ये कहानी बाद में जाकर गलत साबित हो गई, पर इसमें कहा गया कि जो परमाणु है वो कैसा है आपका अविभाज्य, मतलब ये कि आप उसको और ज्यादा भागों में तोड़ नहीं सकते हो। बात समझ में आ गई। और क्या किया, जब उन्होंने ये चीज समझाई तो फिर उन्होंने ये बताया कि ये जो रासायनिक संयोजन के नियम है, रासायनिक संयोजन के नियम है, बहुत सारे रसायन हो सकते हैं, HCl हो सकता है, सोडियम सल्फेट हो सकता है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन हो सकता है, H2SO4 हो सकता है, NaOH हो सकता है, ऐसी जितनी भी चीजें हैं इन सबके संयोजन के नियम में दो चीजें छुपी हुई थी। और कौन सी कौन सी वो दो चीजें थी? पहला था उसमें द्रव्यमान के संरक्षण का नियम, मतलब यदि कोई क्रिया होती है, कोई अभिक्रिया यदि होती है तो उस समय द्रव्यमान में कोई भी परिवर्तन नहीं आता, पहली बात। दूसरी बात, स्थिर अनुपात का नियम, राइट। तो यदि अच्छे से जानना है तो क्या करना पड़ेगा, इस वीडियो को लास्ट तक बढ़िया तरीके से देखना पड़ेगा, क्योंकि यहां पर आपको कोई भी रजिस्ट्रेशन नहीं करवाना पड़ेगा, कोई पैसे नहीं देने हैं, कोई फी नहीं देनी है, कोई पैकेज नहीं खरीदना है, कोई कूपन नहीं खरीदना है। हम आपकी पढ़ाई की पूरी जिम्मेदारी लेते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, राइट। अब देखो, तो क्या क्या देखा था? रासायनिक संयोजन के नियम, जिसके अंदर दो टॉपिक्स को हम पढ़ेंगे, जिसमें से पहला आपका होगा द्रव्यमान के संरक्षण का नियम और दूसरा आपका होगा स्थिर अनुपात का नियम। साथ में इस चैप्टर में हमने ये जाना कि परमाणु एवं अणु जो है, राइट, परमाणु एवं अणु जो है उसके बारे में हम कौन सी कौन सी चीजें पढ़ने वाले हैं। तो हम ये पढ़ने वाले हैं कि ऐसे कौन से कण होते हैं जो परमाणु और अणु का निर्माण करते हैं, साथ में इसका आकार कैसे बताया जा सकता है। फिर हमने ये देखा कि यदि हमें परमाणु और अणु जो है उसका द्रव्यमान यदि मापन करना है, मतलब ये कि यदि हमें उसका मास जानना है तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो उसके लिए फिर हम कैलकुलेट करते हैं परमाणु और अणु के द्रव्यमान के लिए अलग से इकाई। बात समझ में आ गई। और लास्ट में हमने ये जाना कि आपका जो रासायनिक सूत्र एवं आयन होता है, अब देखो रासायनिक सूत्र लिखा है ना, कैल्शियम कार्बोनेट का लिखा है, हाइड्रोजन क्लोराइड का लिखा है, बात समझ में आ रही है, वहां पर यहां पर सोडियम सल्फेट बनाया जा सकता है। तो ये जो रासायनिक सूत्र होते हैं बेसिकली इसके पीछे की कहानी क्या है और कैसे आपके जो आयंस होते हैं, राइट, आयन जो होते हैं वो किस प्रकार से रासायनिक सूत्र का निर्माण करते हैं। मतलब ये कि इस कक्षा को पढ़ने के बाद आपको कक्षा ग्यारहवीं, दसवीं, बारहवीं, बारहवीं उसके बाद की भी सारी चीजों में यदि किसी रसायन का नाम लिखा जाएगा जैसे कैल्शियम कार्बोनेट, तो आप सूत्र बनाना शुरू कर दोगे। कहीं यदि बोला जाएगा सोडियम क्लोराइड तो वो भी मैं आपको सिखाऊंगा कैसे लिखेंगे। कहीं पर यदि लिखा होगा एच टू एस ओ फोर यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड, तो वो चीज भी मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे उसको हम वहां पर लिखेंगे। बात समझ में आ गई, सिंपल सी कहानी है। तो रासायनिक सूत्र एवं आयन जो है, रासायनिक सूत्र एवं आपका जो आयन है उसके बारे में हम बात करेंगे, जिससे निर्माण होगा अलग-अलग प्रकार के यौगिकों का। साथ में चलते चलते हम एक ऐसा टॉपिक देखेंगे जो हमारी यानी कि मेरे सभी स्टूडेंट्स की जिंदगी में पहली बार एंटर कर रहा है और उसका नाम है आपका मोल संकल्पना। सवाल पैदा होता है कि सर सब कुछ इतना आसान जब चल रहा था तो फिर ये मोल ने एंट्री क्यों मारी? तो इन सब के लिए आपको इस चैप्टर को, इस क्लास को, इस वीडियो को बढ़िया तरीके से देखना पड़ेगा। मैं एक एक चीज आपके दिमाग के अंदर करने वाला हूं फिट, राइट। पर शॉर्ट में मैं आपको ये बता दूं कि भैया इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, अणु और परमाणु इतने छोटे होते हैं कि इसका एक बहुत बड़ा समूह हमें बनाना पड़ता है और उस बड़े समूह को ही हम कहते हैं एक मोल। और इसमें कितने आते हैं? 6.022 into ten raise to the power 23, मतलब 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 कि यदि मैं 6 के आगे शून्य लगाना शुरू करूं तो मैं, मुझे 23 शून्य लगाने पड़ेंगे। आप काउंट भी नहीं कर सकते। बात समझ में आ रही है? इतनी बड़ी संख्या में जब एटम्स, मॉलिक्यूल्स यानी कि आपके परमाणु और अणु जमा होते हैं तब जाकर निर्माण होता है छोटे से किसी कण का। बात समझ में आ रही है? तो इससे एक बात तो पता चल गई कि यदि हम आकार की बात करें तो हमारा जो परमाणु और अणु है वो बहुत ही ज्यादा छोटा है। बात समझ में आ गई। चलिए, तो इस तरीके से हमने सारे आयंस के बारे में देखा, सब कुछ हमने देख लिया। हमने ये भी जाना कि एक यू या फिर एक जो ए एम यू है जिसको हम एटॉमिक मास यूनिट कहते हैं, एक यू या एक जो ए एम यू है, इसके कारण आप कैसे परमाणु और मोलर द्रव्यमान कैलकुलेट कर सकते हो और इसकी इकाई क्या है। तो ऑब्वियसली भाई नया चैप्टर है, डे वन पे पूरा समझ में नहीं आएगा, अचानक से पंद्रह मिनट की क्लास में समझ में नहीं आएगा, इसी के लिए तो बनाया गया है वन शॉट रिवीजन वीडियो। चलिए शुरू करते हैं <clears throat> वन शॉट रिवीजन वीडियो। अच्छा, इसमें और कुछ मिस कर रहे हैं क्या हम लोग? हाँ, हम आयन मिस कर रहे हैं। जैसा कि आप जानते हो कि हम दो प्रकार के आयनों के बारे में पढ़ा करते हैं। एक आपका धनायन है जिसमें आपकी अधिकतम धातुएं होती हैं वो करती हैं। दूसरा आपका ऋण आयन है जो कि आपका ऋणात्मक होता है जिसमें आपकी अधातुएं जो हैं वो आती हैं। बात समझ में आ गई? बड़ी ही सिंपल सी कहानी थी जो मुझे आप लोगों को सुनानी थी। ध्यान से इस कॉन्सेप्ट को देखिएगा और इसको अपनी कॉपी में नोट कर लीजिएगा। एक बार फिर से देखते हैं इस पूरे चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। भाई कहानी बड़ी सिंपल सी है, रसायन विज्ञान की बात हो रही है, कक्षा नवीं से बात हो रही है अध्याय क्रमांक तीन की, जिसका नाम है परमाणु और अणु। उसमें हम देखेंगे रासायनिक संयोजन के नियम, परमाणु एवं अणु का आकार और कणों का प्रकार। साथ में हम देखेंगे परमाणु एवं अणु का द्रव्यमान और हम जानेंगे रासायनिक सूत्र एवं आयन के बारे में, मूल संकल्पना और मोलर द्रव्यमान के बारे में भी। हम एक ऐसे वैज्ञानिक के बारे में बात करेंगे जिन्होंने आधुनिक विज्ञान में यह बताया कि परमाणु जो है अविभाज्य है। हालांकि यह जानकारी बाद में गलत साबित हो गई, पर इस पूरे चैप्टर का जो आधार है वो रखा किसने? जॉन डाल्टन ने। बात समझ में आ रही है? कहानी बड़ी सिंपल सी है, इसको बहुत बढ़िया तरीके से अपनी कॉपी में नोट करो। स्टार्ट करते हैं धमाके के साथ इस पूरे चैप्टर को, और बिल्कुल आप बने रहिएगा। कॉपी ला लीजिए, पेन ला लीजिए, एक बॉटल में पानी लेकर आ जाइए, कुरकुरे ला लीजिए, बिस्किट ला लीजिए, कुछ खाना पीना है तो सब लाकर रख दीजिए और शुरू हो जाइए। अगले दो से ढाई घंटे में इस पूरे चैप्टर के एक एक कॉन्सेप्ट को मैं बढ़िया तरीके से आप लोगों के सामने रखने वाला हूं। आप ध्यान से सुनिएगा, कहीं भी डाउट आए बिल्कुल पूछने का। ऐसा नहीं कि सर ऑनलाइन क्लास है आप बताएंगे या नहीं बताएंगे, बिल्कुल बताएंगे बेटा, क्योंकि आपकी तैयारी जो है वो हम करवाएंगे। बात समझ में आ गई? सिंपल सी कहानी है, इसको बढ़िया तरीके से नोट करो। बढ़ते हैं आगे और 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 शुरू करते हैं। राइट, अब अपने आसपास की आप कोई भी चीज देख लीजिए, वो किसी ना किसी कण से मिलकर बनी होगी। राइट, तो सबसे पहले रासायनिक संयोजन के नियम को समझने के लिए हमें जाना पड़ेगा पदार्थ के कण पर। बात समझ में आ रही है? हम बात करेंगे पदार्थ के कण की। अब देखिए, अभी हमें यह पता है कि अणु होता है, परमाणु होता है, इलेक्ट्रॉन होता है, प्रोटॉन होता है, ये सारी चीजें जो हैं हम कक्षा नवीं में पहली बार सुनते हैं। पर क्या पहले से ये सारी चीजों के बारे में लोगों को पता था? इसके लिए हमें थोड़ी सी बात करनी पड़ेगी किस चीज की? भाई पदार्थ का जो भी कण होता है राइट, उसके बारे में थोड़ी सी हिस्ट्री पर लेकर चलते हैं। वैसे केमिस्ट्री में केमिकल हिस्ट्री बहुत ज्यादा नहीं होती है, पर यहां पर हमें जो है केमिकल हिस्ट्री के बारे में बात करनी पड़ेगी। बात समझ में आ रही है? साथ में हम थोड़ी सी केमिकल मिस्ट्री के बारे में भी बात करेंगे, है ना। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसके लिए हमें यह देखना पड़ेगा कि कौन से वो कैरेक्टर्स हैं, कौन से वो लोग हैं, कौन से वो महारथी हैं जिन्होंने सबसे पहले पदार्थ की किसी कण को डिफाइन किया। बात समझ में आ गई? जिन्होंने सबसे पहले पदार्थ की किसी कण को डिफाइन किया। और आप याद रखिए इसको अपन कण क्यों कहते हैं। देखिए इसको हम कण क्यों कहते हैं, क्योंकि कम से कम मतलब लगभग आपके जो है 500 बीसी, बात किसकी हो रही है, 500 बीसी, मतलब हम इसको ईसा पूर्व कह सकते हैं, यानी कि आज से लगभग 2022 ये हो गया, पांच सत्ताईस सौ साल पहले एक बहुत ही महान वैज्ञानिक थे, भारतीय वैज्ञानिक थे जिनका नाम था महर्षि कणाद, राइट। इन्होंने एक सिंपल सी कहानी की थी। इन्होंने ये कहा कि आपके पास यदि दो तीन अलग-अलग चीजें हैं, जैसे कि ये पेन, जैसे कि ये बॉटल, जैसे कि और भी बहुत सारी चीजें हम ले लेते हैं, जैसे कि ये चाबी, राइट। इन सभी को यदि आप बहुत ज्यादा तोड़ेंगे, बहुत ज्यादा आप तोड़ देंगे, एकदम छोटे-छोटे टुकड़े कर देंगे, तो आप ये जानेंगे कि ये जितनी भी चीजें हैं वो एक ही प्रकार के कणों से मिलकर बनी हुई है, राइट। और वहीं से जो है हमने उस पार्टिकल को कौन सा नाम दिया, कण। और वो कण जो है वो कहां से निकल कर आया, कणाद से निकल कर आया। और ऐसा हम क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि हम जानना चाहते हैं कि जो पदार्थ है वो बहुत सारे छोटे-छोटे कणों से मिलकर बना हुआ है। बात समझ में आ गई। इस कहानी को थोड़ा और आगे लेकर चलते हैं। हमारे डेमोक्रिटस और ल्यूसिपस, ये दोनों ऐसे वैज्ञानिक थे जिन्होंने कण के बारे में बताया। बात समझ में आ रही है। इनका भी यही मानना था कि किसी भी चीज को यदि हम बहुत छोटा करके देखेंगे, दो अलग-अलग चीजों को यदि हम बहुत छोटा करके देखेंगे, तो दोनों के बनने वाले जो कण होंगे वो लगभग एक समान होंगे। बात समझ में आ गई। चलिए, तो इस तरीके से जो है इस कहानी को यहां पर रखते हैं और बढ़ते हैं आगे। तो महर्षि कणाद, डेमोक्रेट्स और लुईपस जो थे, ल्यूसिपस जो थे, इन्होंने एक ही प्रकार की जो थ्योरी है वो दी। पर हम इस कहानी को थोड़ा और आगे लेकर चलते हैं। अब बात हो रही है किसकी, लवाइजिए और प्राउस्ट की। अब इन दोनों धुरंधरों ने क्या बताया, ध्यान से देखिएगा। इन्होंने कहा <coughs> आप यदि रासायनिक संयोजन का नियम समझना चाहते हो, आप यदि कणों को समझना चाहते हो, तो उसके लिए आपको जानना पड़ेगा दो इंपॉर्टेंट चीजें, जिसमें से पहला है आपका द्रव्यमान के संरक्षण का नियम और दूसरा है आपका स्थिर अनुपात का नियम, राइट। तो ये सारी चीजों को हम वन बाय वन करने वाले हैं, जिसमें आपका द्रव्यमान के संरक्षण का नियम है, स्थिर अनुपात का नियम है। आप बस ये चीज ध्यान रख लीजिए कि यदि कोई भी पदार्थ है, राइट, तो वो किसी ना किसी प्रकार के कण से मिलकर बना होगा। ओके, चलिए, तो यदि आपसे कोई बोले कि भाई आप <laughs> जो पदार्थ का कण है उसके बारे में किसने अपडेट दिया, राइट, किसने जानकारी दी? तो सबसे पहले महर्षि कणाद ने दी, उसके बाद डेमोक्रिटस और ल्यूसिपस ने दी। मॉडर्न जो साइंस आपकी है, आधुनिक विज्ञान जो है, उसमें लवाइजे और प्राउस्ट ने जानकारी दी और क्या बोला, द्रव्यमान के संरक्षण का नियम, और साथ में बात हुई स्थिर अनुपात के नियम के बारे में। और इन दोनों नियमों को अपडेट किया हमारे सर जॉन डाल्टन ने, जिनकी डाल्टन्स एटॉमिक थ्योरी अभी हम पढ़ने वाले हैं। बात समझ में आ गई? तो ये बड़ी सिंपल सी कहानी है। Right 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 right, इस तरीके से क्लियर है कहानी, सिंपल है कहानी। इसको अपनी कॉपी में नोट करेंगे और मैं आपको लेकर चल रहा हूं अब रासायनिक संयोजन के नियम का पहला वाला भाग, जिसे हम कहते हैं द्रव्यमान के संरक्षण का नियम। ठीक है, चलो <clears throat> इसको नोट कर लो। हो गया, बहुत ज्यादा आसान है, भयंकर ही आसान है। बस अगले एक डेढ़ दो घंटे आप मेरे साथ बैठिए, मैं इस चैप्टर का एक एक कॉन्सेप्ट जो है आपके दिमाग के अंदर करने वाला हूं। फिर बात समझ में आ गई। चलो अब ये हो गया, अब हम यहां चलते हैं। तो पदार्थ के जो है वो कण तो होते हैं, अब पदार्थ जो है उसके कण तो होते हैं। अब चलते हैं द्रव्यमान के संरक्षण के नियम की तरफ, जिसके हिसाब से ये कहा जाता है कि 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 द्रव्यमान का संरक्षण का नियम क्या होगा। ध्यान से देखिएगा। तो द्रव्यमान के संरक्षण के नियम के लिए हम एक काम करते हैं, हम बनाते हैं कुछ एक एग्जाम्पल्स, जैसे कि ये एग्जाम्पल देखो। आप ये जानते होंगे कि आपका जो पदार्थ होता है वो अलग-अलग प्रकार के परमाणु से मिलकर बना होता है, अणु से मिलकर बना होता है। बात समझ में आ रही है? तो इसके लिए हमने क्या किया, हमने एक यौगिक लिया, राइट, और हमने क्या किया भाई, हमने लिया H2, हमने H2 लिया। इस H2 की हमने अभिक्रिया जो है वो किससे कराई, N2 से कराई। अब H2 क्या है तो हाइड्रोजन है, N2 क्या है तो नाइट्रोजन है। दोनों की जब हमने अभिक्रिया कराई, राइट राइट राइट, तो हमें क्या मिला, हमें मिला 2NH3। इसको हम बोलते हैं अमोनिया। इसको हम क्या बोलते हैं, अमोनिया, राइट। अब देखो, अब मुझे क्या करना पड़ेगा, यहां 3 लगाना पड़ेगा, वहां कुछ नहीं लगाना पड़ेगा। अब यदि हम दोनों ही तरफ कुल द्रव्यमान निकालें, राइट, अब यदि हम दोनों ही तरफ कुल द्रव्यमान निकालें तो भैया अब इसके लिए, अब आपके लिए तो ये चीज नहीं है ना, राइट, तो आप बिल्कुल परेशान मत होइए। अब बस ये मान लीजिए कि जो तत्व होते हैं, परमाणु होते हैं, सबके लिए एक निश्चित द्रव्यमान फिक्स कर दिया गया है जिसका लेना देना होता है उसके परमाणु क्रमांक के साथ में। ओके, तो अब एक हाइड्रोजन का कितना होता है, एक होता है, इसको लिख लो, ये अपने को बार-बार काम आएगा, राइट। तो ऐसा नहीं है कि यदि आपके पास 118 तत्व हैं तो आप सबका द्रव्यमान याद रखेंगे, आपको सिर्फ याद रखने हैं 10। उसमें से भी बहुत इंपॉर्टेंट जो है स्टूडेंट्स वो हैं हमारे 5। ठीक है, तो अपने पास क्या-क्या है, अपने पास हाइड्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन है, नाइट्रोजन है, सोडियम है, कैल्शियम है, क्लोरीन है, और कुछ बच रहा है क्या, मैग्नीशियम ले लो, चलो। और सबका जो है मैं लिखने जा रहा हूं द्रव्यमान, राइट। चलो तो इसका होगा एक, इसका होगा आठ दूनी सोलह, इसका होगा छह दूनी बारह, इसका होगा सात दूनी चौदह, यहां पर होगा तेईस, यहां पर होगा चालीस, यहां पर होगा थर्टी फाइव पॉइंट फाइव और यहां पर मैग्नीशियम है तो यहां पर होगा आपका चौबीस, एल्यूमिनियम का होगा सत्ताईस। ये लिख लिया आप लोगों ने। अब ध्यान से देखो भाई कितने हाइड्रोजन, तो यहां पर आपके जो है छह हाइड्रोजन है। कैसे छह हाइड्रोजन है, जैसा कि मैंने आपको कौन से वीडियो में सिखाया था, राइट। ध्यान से देखिएगा भाई, देखो एक में दो हाइड्रोजन है, ऐसे वाले तीन है, तो ये छह हाइड्रोजन का कितना हो जाएगा, छह ग्राम हो जाएगा। ये सब किसमें है, यदि हम एक मोल निकालेंगे तो ये सब किसमें है, तो भाई ये ग्राम में है। स्टूडेंट्स ये किसमें दिया हुआ है, ग्राम में। बस इतनी सी कहानी, ध्यान से देखना। तो छह ग्राम को जब मैंने मिलाया, अब नाइट्रोजन एक कितना होता है, चौदह होता है, दो कितने होंगे, अट्ठाईस होंगे, तो इसको मैंने मिला दिया और ये मुझे मिल गया अट्ठाईस ग्राम। जब दोनों को हमने आपस में मिलाया, राइट, तो जो चीज हमें मिली वो मिली चौंतीस ग्राम। अच्छा, वो क्या मिली हमें, चौंतीस ग्राम। तो अब इसको जब हमने ऑब्जर्व किया तो हमने ये जाना कि भैया एक बात है, जब भी हम किसी अभिक्रिया की बात करते हैं तो इधर वाली चीज तो आपकी अभिकारक है, हमने कहा हाँ जी हाँ जी ठीक है, चलो ये वाली जो चीज है इसको तो हमने अभिकारक कह दिया, इसको तो हमने अभिकारक कह दिया। अच्छा ये जो चीज है इसको हमने उत्पाद कह दिया, ये भी ठीक चल रहा था सब कुछ। अब एक तरफ अभिकारक है, एक तरफ आपका उत्पाद है, और यही चीज निर्माण करती है केमिकल रिएक्शन यानी कि रासायनिक अभिक्रिया के बारे में। अब <clears throat> अभिकारक हो गया, उत्पाद हो गया। अब मैंने क्या सोचा, मैंने सोचा कि भाई दोनों तरफ जो है मैं कुल द्रव्यमान को एक जैसा है या नहीं है ये पता कर लेता हूं। तो मैंने इस तरफ कुल द्रव्यमान देखा, तो इस तरफ मेरा कुल द्रव्यमान कितना आ रहा था, तो भाई अट्ठाईस में छह जोड़ेंगे तो कितना आएगा, चौंतीस ग्राम आएगा। और उस तरफ जब मैंने देखा तो मुझे पता था कि भाई एक अमोनिया जो है उसका सत्रह ग्राम होता है, दो अमोनिया के यदि अणु होंगे तो कितना होगा, तो ये भी चौंतीस ग्राम आया। तो फिर जो है मैंने दिमाग लगाया, क्योंकि इसमें कुछ बड़ी भयंकर चीज तो है नहीं, राइट, एकदम नॉर्मल सी कॉन्सेप्ट है। तो फिर मैंने दिमाग लगाया कि अच्छा मतलब यदि कोई अभिक्रिया हो रही है तो उसके अभिकारक की तरफ का कुल द्रव्यमान और उत्पाद की तरफ का कुल द्रव्यमान नियत यानी कि कांस्टेंट यानी कि एक समान बना रहता है। बात समझ में आई? तो अब बात करते हैं द्रव्यमान के संरक्षण के नियम की, और जिस चीज को अभी हमने पढ़ा यही था स्टूडेंट्स द्रव्यमान के संरक्षण का नियम, जो कि ये कहता है कि जब किसी कोई रासायनिक अभिक्रिया होती है तो, जब कोई रासायनिक अभिक्रिया होती है तो द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं आता और अभिकारक के तरफ का कुल द्रव्यमान और उत्पादों का कुल द्रव्यमान जो है वो एक समान रहता है। दैट्स ऑल. बस इतनी सी कहानी थी जो मुझे आप लोगों को सुनानी थी, और यही है स्टूडेंट्स द्रव्यमान के संरक्षण का नियम। अब एक काम करते हैं, इसको लिख लेते हैं, राइट।
और इसको लिखने के लिए क्या करना पड़ेगा, पहले ये जो चीज आपके सामने दी हुई है इसको आप प्लीज बहुत बढ़िया तरीके से अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। चलिए जल्दी करिए, हो गया पक्का? ठीक। अब इस वाले भाग को मैं यहां से हटा रहा हूं। इसमें हमने ये सीखा कि रासायनिक अभिक्रिया के दौरान, रासायनिक अभिक्रिया के दौरान द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं आता, ठीक है। तो इस वाले भाग को हम यहां से हटाते हैं और इसकी एक बढ़िया वाली जो है डेफिनेशन बनाते हैं, राइट, और रसायन विज्ञान को उसकी नानी याद दिलाते हैं, ठीक है। चलो आ जाओ, कहां पर? द्रव्यमान के संरक्षण के नियम की तरफ, ठीक। तो ये था आपका द्रव्यमान, द्रव्यमान, द्रव्यमान के संरक्षण का नियम। तो ये क्या था? तो भाई ये था आपके द्रव्यमान के संरक्षण का नियम, राइट। अब देखिए खेल जो है अब करते हैं शुरू बहुत बढ़िया तरीके से। तो द्रव्यमान के संरक्षण का नियम ये कहता है कि किसी भी प्रकार के रासायनिक क्रिया या फिर भौतिक क्रिया के दौरान, बात समझ में आई, ये क्या कहता है, किसी रासायनिक या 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 किसी रासायनिक या भौतिक, किसी रासायनिक या भौतिक क्रिया के दौरान, क्रिया या अभिक्रिया ले लो, ठीक है, अभिक्रिया ले लो या फिर आप जो है क्रिया ले लो, राइट, या क्रिया ले लो आप यहां पर, क्रिया के दौरान के दौरान किसी रासायनिक या भौतिक परिवर्तन के दौरान या क्रिया के दौरान अभिकारकों पर, ऐसे नहीं लिखेंगे अभिकारकों को, हम लिखेंगे अभिकारकों को कुछ इस तरीके से, राइट। तो यहां पर आ जाएगा अभिकारकों एवं उत्पादों, अभिकारकों एवं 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 उत्पादों का कुल द्रव्यमान, अभिकारकों एवं उत्पादों का कुल द्रव्यमान जो है वो एक समान रहता है।
समान रहता है। बात समझ में आ रही है? इसका मतलब यह हुआ कि जो आपका द्रव्यमान होगा वो एक ऐसा गुणधर्म है, राइट, जिसको ना तो आप बना सकते हो और जिसको ना तो आप नष्ट कर सकते हो। मतलब आपका जो द्रव्यमान है वो एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित हो सकता है, पर ना ही आप इसको पैदा कर सकते हो और ना ही आप इसको नष्ट कर सकते हो। मतलब ये कि ना तो इसका कोई आदि है और ना ही इसका कोई अंत है। बात समझ में आ गई? तो इस तरीके से ये था हमारा क्या था, तो ये था हमारा द्रव्यमान के संरक्षण का नियम। That's all. तो स्टूडेंट्स ये था हमारा द्रव्यमान के संरक्षण का नियम। क्या कहता है, क्या कहता है, बड़ी सिंपल सी कहानी है, ध्यान से देखिएगा। किसी रासायनिक या भौतिक अभिक्रिया या फिर क्रिया के दौरान आपका जो है अभिकारकों एवं उत्पादों का कुल द्रव्यमान कैसा रहता है, तो भैया एक समान रहता है। मतलब द्रव्यमान ना तो बनाया जा सकता है और ना ही पैदा किया जा सकता है, यह हमेशा एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होता है। समझने के लिए एक और अभिक्रिया की तरफ हम चलते हैं। ये देखो, अब ना मुझे जो है, मैं खाली पीली बैठा था, मुझे लगा कि क्या करना चाहिए, तो मेरे दिमाग में एक आइडिया आया कि भाई जिसको हम जल कहते हैं, जो कि जीवन है, जिसके बिना हमारा जीवन सफल ही नहीं हो सकता, या सफल छोड़ो मतलब हो ही नहीं सकता, हम हो ही नहीं सकते, जिंदा हम रह ही नहीं सकते, राइट। तो मुझे जो है, मैंने सोचा कि जल बनाते हैं। क्या बनाते हैं? जल बनाते हैं। तो उसके लिए मैंने जो है एक अभिक्रिया करवाई। अब जब मैंने ये अभिक्रिया करवाई तो फिर मैंने सोचा कि काम करते हैं, इस पे लगाते हैं द्रव्यमान के संरक्षण का नियम। और इसके लिए फिर मैंने क्या किया, मैंने यहां पर लिखा कितना, तो भाई यहां पर मैंने लिखा देखो हाइड्रोजन कितने, तो एक हाइड्रोजन का एक ग्राम, तो हाइड्रोजन कितने कितने कितने, तो भाई दो यहां दो यहां चार ग्राम। ऑक्सीजन कितने हैं, तो एक ऑक्सीजन का सोलह ग्राम होता है, ऑक्सीजन के एक किस चीज का, एक समूह का, कौन सा समूह, रुको जरा बताता हूं, ठीक है। तो ऑक्सीजन के एक मोल का होता है आपका कितना, सोलह ग्राम। अब इसके कितने हैं, तो भाई बत्तीस ग्राम यहां पर है। तो दोनों को जब आपने मिलाया, अच्छा फिर जल के एक अणु का कितना होता है पता है, अठारह होता है, दोनों को आपने मिलाया, अच्छा ये कितना बन गया, छत्तीस ग्राम बन गया। तो फिर मुझे पता चला कि ओके, मतलब अभिकारक के तरफ का कुल द्रव्यमान और हमारे जो उत्पाद है इसके तरफ का कुल द्रव्यमान जो है वो कैसा होगा आपका, एक समान यदि होगा, मतलब इस पर लागू हो रहा है द्रव्यमान के संरक्षण का नियम। इंटरेस्टिंग बात यह है कि कुछ नया नहीं हुआ, हाइड्रोजन वहां से निकला और ऑक्सीजन से जुड़ गया, कुछ इसी तरीके से आपका जो ऑक्सीजन है वो हाइड्रोजन से जुड़ गया। तो स्टूडेंट्स ये था हमारा द्रव्यमान के संरक्षण का नियम, राइट। इसको बहुत बढ़िया तरीके से अपनी कॉपी में आप लोग कर लेंगे नोट, ठीक है, चलो नोट कर लो। <clears throat> कर लिया, ठीक है। और इसके बाद राइट, इसके बाद अपनी कॉपी में एक बढ़िया सी चीज लिखेंगे कि सभी संतुलित अभिक्रियाएं, सभी संतुलित अभिक्रियाएं हैं द्रव्यमान के संरक्षण का जो नियम है, ठीक है, या सभी संतुलित अभिक्रियाओं पर द्रव्यमान के संरक्षण का जो नियम है वो लागू होता है। बात समझ में आ गई? उस पर द्रव्यमान के संरक्षण का नियम जो है वो क्या होता है, लागू होता है। बात समझ में आ गई? चलिए अब यहां चलते हैं। तो इस तरीके से जो है हमने कौन सी चीज देख ली भाई, हमने देख लिया द्रव्यमान के संरक्षण का नियम। पर इसके लिए जो है हमें जो तत्व होते हैं उनके बारे में ये जो जानकारी है कि भाई कौन से तत्व का एक मोल कितने ग्राम का होता है। अब भाई सीधी सी बात है, मैं कह रहा हूं मोल, तो पहले जो है हम मोल कॉन्सेप्ट यानी कि मोल संकल्पना भी समझेंगे, उसके बाद ये और भी ज्यादा आसान हो जाएगा। अभी थोड़ी देर के लिए बस आप ये याद रख लो कि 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 आपको इस तरीके से तत्व पता होने चाहिए और उनके एक मोल में कितना ग्राम है वो पता होना चाहिए। बात समझ में आ गई? चलिए यदि आपने इसे नोट कर लिया है तो हम चलते हैं यहां पर, और इसके बाद हम लोग बात करते हैं कुछ नया, कुछ मजेदार, और हम बात करते हैं स्थिर अनुपात के नियम के बारे में। अब सवाल पैदा होता है सर ये स्थिर अनुपात का नियम क्या है, राइट? तो एक काम करते हैं, ध्यान से देखिएगा, सिंपल सी कहानी है, एक बढ़िया वाली बात करते हैं, ठीक है। अब इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, मैं दो तीन ना बीकर लेता हूं, ठीक है, मैं दो तीन डिब्बे लेता हूं। क्या लेता हूं? डिब्बे। चलो चलो ध्यान से देखो, यह हमारा पहला डिब्बा है और ये जो डिब्बा है यह हमारा पहला डिब्बा है, राइट? नहीं, डिब्बे का रंग चेंज करेंगे हम लोग। हम्म, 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 हम्म। चलिए, ये हमारा पहला डिब्बा है, ये हमारा स्टूडेंट्स दूसरा डिब्बा है। होपफुली दोनों डायग्राम एक जैसे बन रहे होंगे। और तीसरा ये हमारा एक तीसरा डिब्बा है, ठीक है। अब हमारे पास कितने डिब्बे हैं भाई? तीन डिब्बे हैं, ध्यान से देखना, ठीक है। जो टॉपिक चल रहा है वो भी बिल्कुल आपको पढ़ाया जाएगा, पर आपके पास जो है तीन डिब्बे हैं। अब पहले वाले में ना इस सब में पानी भरा हुआ है, सब में जो है पानी भरा हुआ है, राइट। चलो इसमें पानी इतना भरा हुआ है, किसी में कम भरा हुआ है, किसी में ज्यादा भरा हुआ है। चलो इसमें तो फुल भरा हुआ है, इसमें जो है कैसा भरा हुआ है, तो इसमें थोड़ा सा एकदम कम भरा हुआ है इसमें, और यहां पर जो है वो थोड़ा सा ज्यादा भरा हुआ है। तो इन सब में भरा हुआ है पानी, ठीक है। आप ध्यान से देखिएगा, एक एक्सपेरिमेंट है बढ़िया वाला, ध्यान से देखिएगा कैसे। अब इसमें जो है ना 36 ग्राम जल है, ये जो है ना इसमें आपका 18 ग्राम जल है, और ये जो है ना उल्टा हो गया, इसमें हम लेते हैं 9 ग्राम, यहां पर लेते हैं 9 ग्राम जल लेते हैं, और इसके पड़ोस में जो डिब्बा रखा हुआ है इसमें हम जो है 18 ग्राम जल लेते हैं। इसके पड़ोस में जो भी डिब्बा रखा हुआ है इसके लिए हम लेते हैं 18 ग्राम जल। अब देखो हुआ क्या, ठीक है, तो आपका कहना होगा सर ये क्या है, इतना आसान तो है, तो कोई भी कर लेगा सर। बात समझ में आई? तो भाई इसमें 36 ग्राम जल है, उसमें 9 ग्राम जल है, उसमें 18 ग्राम जल है। बात समझ में आ गई। और जल का सूत्र क्या है, तो ये, ये कोई पूछने वाली बात है। ये देखो, जब आप बात करोगे H2O की, तो H2O जो है इसका क्या होगा, इसका जो आणविक द्रव्यमान है वो क्या होगा। बड़ी सिंपल सी कहानी है कि आपका जो हाइड्रोजन है उसका एक होता है, और ऐसे वाले कितने हाइड्रोजन है, दो हैं, तो उसका हो जाएगा दो, प्लस ऑक्सीजन जो है उसका 16, तो भाई ये कितना हो गया, तो ये हो गया आपका 18, ये हो गया आपका 18। अब एक काम करते हैं, इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात निकालते हैं। इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात निकालते हैं, बड़ी सिंपल सी कहानी है। तो हाइड्रोजन आपका दो है, अनुपात है किसके साथ में भाई, 16 के साथ में। हम्म, अनुपात यदि आप निकालोगे दोनों ही तत्वों का, राइट, तो कितना होगा, दो और 16 के यदि आप निकालोगे तो ये जो अनुपात है ये कितना आएगा, बताओ जरा, मजेदार थिंग, ठीक है। तो ये जो अनुपात है ये कितना आएगा पता है आपको? आप यदि दोनों के बीच में अनुपात निकालते हो तो स्टूडेंट्स ये आएगा हमारा एक अनुपात आठ, सोलह है ना, तो ये कितना आएगा हमारा एक अनुपात आठ। अब सुनो बड़े ध्यान से मेरी बात, ठीक है। अब देखो यहां तक की तो कहानी समझ में आ गई। अब कहीं पर आपने 36 ग्राम जल दिया है, कहीं पर आपका पानी जो है वो 9 ग्राम है, कहीं पर आपका जो पानी है वो 18 ग्राम है, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब वो जो आपको यहां पर अनुपात ये दिख रहा होगा, है ना, ये जो आपका यहां पर रेशो दिख रहा होगा, जिसको हमने और सिंप्लीफाई करके हम कितना लेकर आए भाई, वन इज टू एट, एक अनुपात आठ। अब एक काम करते हैं, इन सब में भी वही करते हैं। चलो इन सब में वही करने के लिए हम क्या करेंगे, 36 ग्राम यदि जल है, 36 ग्राम यदि जल है तो जल का एक आपका जो अणु है वो कितने ग्राम का होता है, 18 ग्राम का होता है। 18 ग्राम में दो हाइड्रोजन है, राइट, 18 ग्राम में दो हाइड्रोजन है और 16 ग्राम जो है वो आपका ऑक्सीजन है। तो यदि मैं इसे लिखना चाहूं तो मैं ऐसे ही तो लिखूंगा टू एच टू ओ। इसे यदि मैं लिखना चाहूं या यहां पर मैं लिखना चाहूं तो मैं यहां पर सिर्फ जो है क्या लिखूंगा, एच टू ओ। ध्यान से देखना, सिंपल है, भयंकर आसान, राइट। तो यहां पर मैं क्या लिखूंगा, मैं लिखूंगा टू एच टू ओ। यहां पर जो है मैं सिर्फ लिखूंगा आपका एच टू ओ, और यहां पर जो है वो मैं लिखूंगा one by two H two O.
That's all. अब तीनों में अंतर क्या है वो देखिएगा भाई, एक आपके अणु का कितना होता है 18 ग्राम, तो दो अणु का कितना होगा, दो अणु का कितना होगा, तो दो अणु का 36 ग्राम होगा, और आधे अणु का कितना होगा, तो भाई 9 ग्राम होगा। कॉमन सेंस वाली बात, इसमें कुछ भी भयंकर नहीं है। और ये जो जब नहीं है भयंकर ना, ये जो हम पढ़ रहे हैं ना, यही है स्टूडेंट्स स्थिर अनुपात का नियम। मतलब ये कहता है कि कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किसी यौगिक की, किसी पदार्थ की कितनी मात्रा लेते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किसी यौगिक की, किसी अणु की, किसी पदार्थ की कितनी मात्रा लेते हो, उसके अंदर जो परमाणुओं का संयोजन है वो हमेशा एक समान रहेगा। मतलब आप यदि यहां पर ध्यान से देखेंगे तो आप ये पाएंगे, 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 आपको पाना पड़ेगा, आप ये पाएंगे कि हाइड्रोजन कितने हैं, ध्यान से देखो तो हाइड्रोजन आपके चार हैं, इसलिए ये हो जाएगा चार, ऐसा करोगे इसको, और ऑक्सीजन आपके दो हैं, देखो दो आगे लगा हुआ है, तो ये कितना हो जाएगा भाई, तो ये हो जाएगा आपका बत्तीस। आप इसको शॉर्ट करोगे तो कितना आया एक आठ, यहां पर हाइड्रोजन कितना है तो देखो दो हाइड्रोजन है पर आधा अपन कर रहे हैं, तो उसको अपन क्या लिखेंगे, एक लिखेंगे, और अनुपात में इस इसी तरीके <coughs> सॉरी इसी तरीके से जो ऑक्सीजन है वो भी तो आधा है ना, पूरा होता है तो सोलह लेते हैं, आधा है तो कितना लेंगे भाई, आठ लेंगे। कुछ इसी तरीके से यहां पर हम बात करेंगे तो भाई हाइड्रोजन दो है, एक का कितना होता है एक ग्राम, दो का कितना होगा दो ग्राम, ऑक्सीजन कितनी है तो एक है तो सोलह ग्राम ले लो ना यार, क्या फर्क पड़ता है आप लोगों को जब मैं एक एक चीज करवा रहा हूं तो। चलो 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 ये लो और ये लो और ये लो, क्या देखा कि भैया ऐसा है, पानी चाहे एक बॉटल में भरा हो या फिर एक कुएं में भरा हो या फिर समंदर में भरा हो या फिर जल वाष्प के रूप में हो, पानी के अणु के अंदर उसके परमाणुओं का जो संयोजन है वो एक समान रहेगा। बात समझ में आई? किसी भी अणु के अंदर, किसी भी यौगिक के अंदर, किसी भी अणु के अंदर और किसी भी यौगिक के अंदर उसके जो परमाणुओं का संयोजन है, अनुपात है, वो एक समान रहेगा। कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप 18 ग्राम जल लें, आप 9 ग्राम जल लें या फिर आप 36 ग्राम जल लें। बात समझ में आ गई? इन सभी के अंदर हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो अनुपात है वो हमेशा कैसा रहेगा, एक समान रहेगा। बात समझ में आ गई? तो बस इतनी सी बात थी। क्लियर है, सिंपल है, नोट किया जाए। <clears throat> तो कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप किसी भी यौगिक की क्या मात्रा ले रहे हो, पर किसी भी यौगिक के अंदर ध्यान से देखिएगा, कहां लिखेंगे इसको हम, कहां लिखेंगे इसको हम? हम लिख लेते हैं इसको नीचे, यहां पर लिख लेते हैं। नहीं यार ये तो जगह बनेगी नहीं, कोई बात नहीं, आप पहले इतना नोट करो। बस ये याद रखो कि किसी भी यौगिक के अंदर उसके परमाणुओं का और तत्वों का जो अनुपात है वो स्थिर रहेगा, और इसी को हम बोलते हैं स्थिर अनुपात का नियम। खेल खत्म, बात समझ में आ गई। तो ये दो नियम जो थे वो अपने को पढ़ने थे। इसको हम कैसे लिखेंगे, तो हम इसको पड़ोस में लिख देते हैं या फिर हम इसको यहां लिख देते हैं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। तो ये हो जाएगा किसी यौगिक, यौगिक का मतलब क्या होता है, तो यौगिक जिस चीज से मिलकर बना होता है उसको अपन अणु कहते हैं, राइट। चलिए, तो किसी यौगिक के अंदर, किसी यौगिक के अंदर, ध्यान से देखिएगा, किसी यौगिक के अंदर, यौगिक का क्या होता है, अणु होता है, परमाणु का अनुपात, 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 अनुपात एवं संयोजन, अनुपात एवं संयोजन एक समान रहता है, दैट्स ऑल, एक समान रहता है। बात समझ में आ गई। तो संयोजन और अनुपात जो है वो एक समान रहता है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, कि आपकी जो है इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि पदार्थ की कितनी मात्रा है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, फर्क नहीं पड़ता, राइट, कि पदार्थ की कितनी मात्रा है, यौगिक की कितनी मात्रा है। तो स्टूडेंट्स ये इसकी सिंप्लीफाइड जो है डेफिनेशन है, ये एकदम इसकी आसान परिभाषा है। एक परिभाषा आपको किताब में भी मिल जाएगी, आपको उसको भी लिख लेना है। बात समझ में आ गई। चलो इसको नोट करेंगे और बढ़ रहे हैं आगे। तो इसको जल्दी से आप नोट कर लीजिए, कहानी बड़ी सिंपल है, और बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि क्या और है रसायन विज्ञान के पिटारे में। तो स्टूडेंट्स इस तरीके से हम लोगों ने ये तो देख लिया कि आपके जो संयोजन के नियम थे वो कितने थे। इसमें हमने दो चीजें देखी। पहला हमने ये देखा कि आपका जो स्थिर अनुपात का नियम है वो क्या होता है, साथ में हमने ये देखा कि द्रव्यमान के संरक्षण का नियम क्या होता है। पर यदि इन नियमों को आपको बहुत अच्छे तरीके से समझना है तो फिर आपको चलना पड़ेगा मिस्टर डाल्टन के पास में। बात समझ में आ रही है? तो एक काम करते हैं, यहीं पर ये कहानी जो है उसको लिखते हैं और हम बात करते हैं अब किसके बारे में, सर जॉन डाल्टन।
बात समझ में आ रही है? डाल्टन के की परमाणु की अवधारणा, बात समझ में आ रही है? देखो अब परमाणु तक तो हमारी कहानी पहुंच गई है, हमने ये जान लिया है कि दुनिया का हर पदार्थ जो है वो परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है। वो परमाणु एक समान भी हो सकते हैं और अलग-अलग प्रकार के भी हो सकते हैं, राइट। तो इस तरीके से जो है डाल्टन की परमाणु सिद्धांत की यदि हम बात करेंगे तो ये बड़ा ही आसान है और बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। ध्यान से देखिए, अब इन्होंने सबसे पहले तो ये कहा कि अलग-अलग तत्व जो होता है वो अलग-अलग प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना होता है। मतलब ये है कि किसी भी पदार्थ की जो सबसे छोटी इकाई है, राइट, वो आपकी क्या है, परमाणु है। जैसे किसी बिल्डिंग की सबसे छोटी इकाई क्या होती है भाई, ईंट होती है। जैसे किसी स्कूल की यदि हम विद्यार्थियों के संदर्भ में बात करें, सबसे एक बेसिक जो न्यूनतम इकाई होती है वो एक विद्यार्थी होता है। जैसे फलों की टोकरी की जो एक इकाई है वो एक फल होता है। कुछ इसी तरीके से किसी बिल्डिंग की, जैसे किसी बिल्डिंग को बनाने के लिए आपको बहुत सारे ईंटों की जरूरत पड़ती है, कुछ ऐसे ही आपको यदि किसी पदार्थ का निर्माण करना है तो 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 पदार्थ के निर्माण करने के लिए आपको जरूरत पड़ती है परमाणु की। अब ये जो परमाणु है वो कोई एक प्रकार का हो सकता है जैसे कि हाइड्रोजन, कोई और प्रकार का हो सकता है जैसे कि नाइट्रोजन, कुछ और भी हो सकते हैं जैसे कि आपके ऑक्सीजन। बात समझ में आ रही है? तो सिंपल सी कहानी यह है स्टूडेंट्स कि अलग-अलग प्रकार के जो परमाणु होते हैं वो अलग-अलग प्रकार की चीजों का निर्माण करते हैं। और दुनिया की किसी भी पदार्थ की यदि आप बात करेंगे तो वो किससे मिलकर बना हुआ है, तो वो मिलकर बना हुआ है अलग-अलग प्रकार के परमाणुओं के साथ में। बात समझ में आ गई? मतलब ये कि डाल्टन की परमाणु के सिद्धांत के अनुसार परमाणु जो है वो अविभाज्य है। पहली बात, परमाणु जो है वो अविभाज्य है। परमाणु को देखो कहा ना उन्होंने परम अणु, बात समझ में आ रही? परम अणु मतलब इससे और कुछ परम नहीं हो सकता। बात समझ में आ गई? तो परमाणु जो है वो कैसा है आपका, अविभाज्य है, पहली बात। दूसरी बात, अलग-अलग प्रकार के तत्वों के लिए या भिन्न प्रकार के तत्वों के लिए भिन्न प्रकार के जो परमाणु हैं वो पाए जाते हैं। तीसरी बात, किसी तत्व के सारे परमाणु जो हैं वो एक समान भौतिक और रासायनिक गुणधर्म बताते हैं। मतलब ये कि यदि आप हाइड्रोजन की बात करोगे, देखो तो हाइड्रोजन के जितने भी परमाणु होंगे, राइट, उन सबका जो भौतिक और रासायनिक गुणधर्म होगा वो एक समान होगा। कुछ इसी तरीके से सर जॉन डाल्टन की थ्योरी के हिसाब से उन्होंने ये बताया कि कोई भी परमाणु जो होगा वो द्रव्यमान के संरक्षण का नियम उस पर लागू होगा। साथ ही हर एक परमाणु जो है वो किस चीज को फॉलो करेगा, तो वो फॉलो करेगा स्थिर अनुपात के नियम को।
तीसरी बात कि किसी भी परमाणु का जो द्रव्यमान है वो नियत यानी कि कांस्टेंट होता है, उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं आता है। तो इस तरीके से ये थी हमारी सर जॉन डाल्टन की परमाणु सिद्धांत वाली बात। इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। इसको रिलेट किया जाता है स्थिर अनुपात के नियम से, इसी को रिलेट किया जाता है आपके द्रव्यमान के संरक्षण के नियम के साथ में। बात समझ में आ गई? अभी थोड़ा और डिटेल में पढ़ेंगे, बिल्कुल बने रहिए मेरे साथ में आप लोग। मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूं अब परमाणु के बारे में, अणु के बारे में, और कैसे ये सारी जो चीजें हैं ये किसमें परिवर्तित हो जाती हैं, पदार्थ में। बात समझ में आ गई?